Hello friend, welcome to BPSC platform. आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ। Bihar Geography के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे आज वन और वन्य जीव अभ्यारण्य। बहुत ही सिंपल टॉपिक है। इस टॉपिक को ज़्यादातर अगर हम बात करते हैं लोग स्किप करते हैं, लेकिन हम इस टॉपिक को पढ़ेंगे और हम जानेंगे Bihar में क्या फॉरेस्ट कवर है और उनसे किस तरह के सवाल आते हैं उसको भी देखेंगे। साथ ही साथ बात करने वाले हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, वन्य जीव अभ्यारण्य Bihar में कितने हैं, नेशनल पार्क Bihar में कितने हैं, सारे चाहे वो नेशनल पार्क हो या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, सबको देखेंगे उसका क्या खासियत है। और फॉरेस्ट के बारे में आज डिटेल कवर करने वाले हैं। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया जो हमारा 2019 का है उसको भी आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। सबसे बड़ी बात अगर हम बात करेंगे कि Bihar में इस टॉपिक को स्किप करने के पीछे कारण है, क्योंकि Bihar में वन उतना ज़्यादा है नहीं। अगर सदर्न पार्ट को हम देख लेते हैं, कैमूर भभुआ वाला क्षेत्र अगर देख लेते हैं, थोड़ा सा गया वाला क्षेत्र देख सकते हैं, रोहतास का क्षेत्र देख सकते हैं, तो वहाँ पे आपको वन देखने को मिलेंगे। ऊपर पश्चिमी चंपारण देखेंगे तो वहाँ वन देखने को मिलेंगे, लेकिन बहुत पूरे बीच वाला एरिया में वन है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि पूरा बीच में गंगा का मैदान आपको पता होना चाहिए। तो इस चीज़ इस चीज़ को लेके लेते हुए अगर हम बात करेंगे तो उतना वन से उतना टॉपिक मतलब कहने का तो फॉरेस्ट से उतना ज़्यादा सवाल बनते नहीं है, लेकिन फिर भी हम इस टॉपिक को पढ़ेंगे, पूरा Bihar को हम समझेंगे। इससे एक, एक दो भी सवाल आएगा तो बहुत सफिशिएंट है और सवाल आते हैं, हमेशा आते हैं, इस बात को समझिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इसको छोड़ देना है। चलिए तो स्टार्ट करेंगे आज के वीडियो को बहुत जल्दी। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे हमारे द्वारा क्या-क्या पढ़ाया जाएगा आपको Bihar स्पेशल में, आपको पता होना चाहिए कि Bihar Geography करवाया जाएगा। जैसे Bihar Geography खत्म होगा तो पूरे Bihar Geography से जितने भी अभी तक एमसीक्यू पूछे गए हैं हमारे BPSC एग्जाम में या Bihar S.I में, कोई भी एग्जाम हो Bihar का, अगर इस टॉपिक से सवाल आया है BPSC ज्योग्राफी से तो उसको करने वाले हैं। साथ ही साथ क्या सवाल बन सकते हैं इस चैप्टर से उसको भी करने वाले हैं, ठीक है। हिस्ट्री हमारे द्वारा नहीं करवाया जाएगा, हिस्ट्री किसी और एजुकेटर के द्वारा करवाया जाएगा। इकोनॉमिक सर्वे मेरे द्वारा कराया जाएगा, Bihar बजट भी मेरे द्वारा कराया जाएगा। तो ये बहुत ही सारे आपके लिए महत्वपूर्ण है। इस पूरे Bihar स्पेशल को आपको देखना है। हार्डली हार्डली आपको दस वीडियो और आपको देखने को मिलेगा, दस से भी कम वीडियो देखने को मिलेगा जो कि मेरे द्वारा कराया जाएगा। पूरा Bihar स्पेशल आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि 198 का Bihar स्पेशल का कोर्स है जिसको आपको परचेज करना है। इसमें आपको बहुत सारे क्यूज मिलेंगे, बहुत सारे आपको पीडीएफ मिलेंगे, पूरे जो वीडियो आप देख रहे हो वो वीडियो मिलेंगे, कुछ स्पेशल वीडियो आपको मिलने वाले हैं जो कोर्स को परचेज करते हैं। और साथ साथ अगर हम बात करेंगे, हम BPSC Platform के द्वारा जो लॉन्च किया गया है test series आपको 67th के लिए, वो भी आपको परचेज करना है। फोर डबल एट है, लेकिन ये प्राइस अभी आपका कम कर दिया गया है, आपको ध्यान होना चाहिए। इस, इसका प्राइस आपको अगर हम बात करेंगे तो थ्री नाइन्टी एट कर दिया गया है। तो ये कोर्स को आप परचेज कर सकते हैं, बहुत ही कम प्राइस में आपको ये सारे कोर्सेज मिल रहे हैं। और इसमें लगभग हम लोग बात करेंगे दस टेस्ट अभी हम लोग इनिशियली हम लोग रखे हैं, लेकिन इसमें और भी टेस्ट बढ़ाया जाएगा। सारे टेस्ट BPSC के क्वालिफाई ऑफिसर्स के द्वारा तैयार किया गया है। तो इन टेस्ट दे दे के अपना, अपने आप को बूस्टअप कीजिए, क्योंकि आपका प्री के लिए अब ज़्यादा दिन समय बचा नहीं है, तो अभी से आपको प्री पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करना है। हाँ, जिनका ऑप्शनल है वो ऑप्शनल पे ध्यान दे, लेकिन अभी प्री पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दे। जितने भी तरह के आपके एमसीक्यू वाले बुक्स हैं, सब बुक्स को पढ़ें, समझें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को, फॉरेस्ट के बारे में, ठीक है। ये सब हम लोग पढ़ चुके हैं इन सारे टॉपिक को। चलिए, हमने पिछले वीडियो में ये चीज़ छोड़ा था, आपने देखा होगा कि agro climatic zone of Bihar. देखिए, कृषि की अगर बात करें, कृषि जलवायु की अगर बात करते हैं, जो जोन है Bihar में वो मेनली तीन है। पूरे इंडिया में पूछेगा तो पंद्रह बताना है आपको। पूरे इंडिया में एग्रो क्लाइमेटिक रीजन कितने हैं, ठीक है। तो कृषि जलवायु अगर क्षेत्र की बात करते हैं पूरे इंडिया में पंद्रह हैं, आप देख सकते हैं। याद करना जरूरी नहीं है, कितना नंबर आपको याद रखिए सफिशिएंट है, ठीक है। उसी के साथ बात करेंगे हम तो उसमें देखिए पांचवें नंबर पे कौन सा आ रहा है आपका, Bihar का कृषि जलवायु क्षेत्र, ठीक है। इसमें और भी है, ऐसा नहीं है कि केवल Bihar ही है, इसमें आपको यूपी वाला भी शामिल है। तो ये पांचवा नंबर वाला बोलते हैं middle Ganga plain region, Ganga का मध्य वाला भाग, क्योंकि गंगा नदी का देखिए मध्य वाला गंगा निकलती है ऊपर गंगोत्री से, तो ये मध्य वाला भाग जो है भैया ये कौन है, मिडिल गंगा प्लेन रीजन। समझ रहे बात को। अब देखिए उसमें भी Bihar में जो एग्रोक्लाइमेटिक जोन्स की संख्या है वो तीन है। क्लाइमेट जोन देखिए, जोन संख्या वन ऊपर वाला देख सकते हैं, ये वाला एरिया जिसमें देख सकते हैं सारण परमंडल, तिरहुत परमंडल, ठीक है, दरभंगा परमंडल, ये सारे आपको इसमें ले लिए गए हैं। अब उसी तरह अगर हम बात करेंगे तो ये वाला जो एरिया देखें एग्रोक्लाइमेटिक जोन थ्री जिसको बोल रहे हैं, ठीक है, दक्षिणी Bihar में एग्रोक्लाइमेटिक जोन थ्री है, थ्री का पार्ट ए पार्ट बी है, लेकिन है पूरा पूरी क्या एग्रोक्लाइमेटिक जोन थ्री। आप देख सकते हैं पूरा दक्षिणी Bihar. तो उत्तरी Bihar दो भाग में है, एक तो आपका क्लाइमेटिक जोन टू, एक climate climatic zone one, according to rainfall, according to वहाँ पर किस तरह की मिट्टी है उसके अकॉर्डिंग ये बांटा गया, उस चीज़ को समझेगा, ठीक है। तो हमें ज़्यादा इसमें डिटेल नहीं पढ़ना है। एग्रोक्लाइमेटिक जोन वन के बारे में समझना है क्या है। तो एग्रोक्लाइमेटिक जोन वन जो है आप अगर बात करते हैं तो दक्षिण पूर्व दिशा की ओर ढलान, ऐसा क्या है, आप देख सकते हैं कि साउथ वेस्ट की तरफ इसका ढलान आपको देखने को मिला, ठीक है। तो अब देखिए इसके बारे में हम लोग समझेंगे। अब देखिए Slope toward the south east direction, दक्षिण पूर्व दिशा में है, having alluvial plain with a very low gradient. देखिए स्लोप बहुत ही कम है उत्तरी Bihar के मैदान की अगर बात करते हैं, और अगर वहां पर बात करते हैं तो बहुत एलुवियल प्लेन है। अब ये तो पता होगा आपको, गंगा, गंगा दोआब वाला क्षेत्र है, गंगा आपको बहुत सारी नदियां, गंगा की जो सहायक नदियां हैं, बूढ़ी गंडक है, ये सब आप देख, यहाँ देख सकते हैं, गंडक है, बूढ़ी गंडक है, ठीक है। तो ये सारी नदियां यहाँ से निकलती है, तो ये तो ऑलरेडी अलवियल पॉइंट, अलवियल प्लेन्स होंगे, ठीक है। इसमें वैशाली, समस्तीपुर हैं, ठीक है, जो कि हमेशा कहीं ना कहीं हमेशा बाढ़ के चपेट में रहते हैं, ठीक है। तो ये समझना है कौन कौन से एरिया में कौन कौन से आते हैं, ज़्यादा इसमें आपको डिटेल में नहीं जाना है, ठीक है, कोई महत्वपूर्ण नहीं, ठीक है। इसमें किस तरह के आपको मिट्टियाँ मिलेंगी, तो हिमालय वाला मिट्टियाँ मिलेंगे, पर्वतपादीय मिट्टी, पेडिमेंट सॉइल मिलते हैं। इधर आप देख सकते हैं कि अलवियल कैल्सीफेरस सलाइन ऑयल मिलेंगे, सॉइल मिलेंगे, सॉरी नॉन कैल्सी calcareous non saline oil soil मिलेंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं तराई सॉइल, आपको पता है ये वाला पूरा बेल्ट में तराई सॉइल मिलेगा। तो ये बस समझना कौन कौन सा आ रहा है। तो देखिए चंपा भी आ रही है, सीता भी आ रही है, मधु भी आ रही है, ठीक है, एस डी एम आ रही है, ठीक है, वैशाली एस डी एम भी आ रही है, मुजफ्फर भी आ रहा है और गोपालगंज शिव के शरण में सब आ रही है। तो मैंने ऑलरेडी मैं आपको याद करवा दिया, ठीक है। तो ये देख सकते हैं करीब करीब हम देख सकते हैं कि एक दो तीन परमंडल हो गया, ठीक है। दरभंगा परमंडल हो गया आपका, तिरहुत परमंडल हो गया आपका, और ये आपका सारण प्रमंडल हो गया, ठीक है। तो तीनों आपको याद रखना, तीनों आते हैं आपका कौन सा, जोन नंबर एक में। आगे चलते हैं, जोन नंबर टू देख सकते हैं, यहाँ भी अलबियल आपको देखने को मिलेगा कि ऊपर वाला उत्तरी मैदान है, ठीक है। यहाँ पर बहुत ज्यादा बाढ़ है, कोसी है, गंगा, महानंदा है, गंगा तो हो गई होगी, ठीक है। तो इसमें अगर हम बात करते हैं तो इसमें आप देख सकते हैं कि पूर्णिया परमंडल है, पूर्णिया परमंडल है। आप देख सकते हैं कि ये देख सकते हैं कि को, कोसी परमंडल है, ठीक है, ओके। ये ये पूरा पूर्णिया परमंडल हो गया, कोसी परमंडल हो गया। तो ये देख सकते हैं कि इसमें दो परमंडल आपको आ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए तो ये आपको याद रखना है, ओके। अब देख देख सकते हैं कि इनमें अगर हम बात करते हैं, इसमें ज़्यादा सैलिनिटी आपको देखने को, अल्कलाइनिटी भी आपको देखने को मिलेगा सहरसा वाले क्षेत्र में। और ये जानते हैं बहुत ज़्यादा बारिश भी होता है, किशनगंज में बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा बारिश अगर प्राप्त करेगा तो कौन करेगा प्राप्त, किशनगंज प्राप्त करेगा। अभी हम सॉइल, अभी हम आने वाले हैं वन पे, लेकिन अभी ये टॉपिक पिछले अगर हम बात करते हैं वीडियो में छूट गया था तो उसको भी हमें करना जरूरी है, ठीक है। ये हो गया जोन नंबर टू। अब देखिए जोन नंबर थ्री आ जाएगा, जिसमें पूरा साउथ Bihar, पूरा साउथ Bihar तो आपको याद है भागलपुर हो गया आपका पूरा रेंज, ठीक है, पूरा पटना प्रमंडल हो गया आपका, ठीक है। आप देख सकते हैं पूरा ये आ, आ, मगध प्रमंडल भी आपका हो रहा है। तो ये सारे आपको याद रखने हैं, कौन कौन से क्षेत्र आ रहे हैं इनमें, इनमें किन तरह के सॉइल्स आपको मिलेंगे। मैंने ऑलरेडी मैं आपको सॉइल के बारे में बता दिया हूँ, तो ये खुद आप खुद से कर सकते हैं। तो ये बस ये इतना याद रखना कितने हैं, इतना ही है सफिशिएंट, और इससे ज़्यादा आपको पढ़ना नहीं है, ठीक है। चलिए अब आ गया हमारा वन। देखिए वन की अगर बात करेंगे तो वनों को अगर हम थोड़ा सा बांटते हैं तो अकॉर्डिंग टू हम बात कर लें अगर हम गवर्नमेंट के डाटा के अकॉर्डिंग, तो उसमें Bihar के अगर हम बात करते हैं तो रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया, दर्ज वन क्षेत्र, दर्ज वन क्षेत्र उनको बोलते हैं जिनका सरकार के दस्तावेज में या सरकार के ऑन रिकॉर्ड में वो एरिया हो कि हाँ ये जंगल है, जिसमें सरकार ने इसको जंगल के रूप में दर्ज, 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 कहने दर्जा प्राप्त हो गया है, वो होते हैं रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया, दर्ज वन क्षेत्र। तो दर्ज वन क्षेत्र की अगर हम बात करते हैं तो वो है 870 किलोमीटर, ठीक है, six eight double seven kilo square kilometre, जो कि पूरे Bihar के एरिया का 7.3, जो कि बहुत ही कम है। Bihar में ज़्यादा क्या है, प्लेन है, क्या है, मैदान है। तो मात्र 7.3% जो एरिया है Bihar का वो है वन से घिरा हुआ, वो भी रिकॉर्डेड। क्या है वो भी रिकॉर्डेड, मतलब जिसका मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि जिसको दर्ज वन के रूप में क्षेत्र मतलब दर्जा मिल चुका है, सर बात को ऑन रिकॉर्ड। अब अगर हम बात करेंगे फॉरेस्ट कवर क्या होता है, फॉरेस्ट कवर की जहां पे ये तो जहां पे कम से कम एक हेक्टेयर में 10% पेड़ हो, एक हेक्टेयर जमीन आप देख लो, वहां पे अगर 10% पेड़ है तो उसको बोल देंगे कि भैया फॉरेस्ट कवर है। क्या है ये, फॉरेस्ट कवर है। तो फॉरेस्ट कवर वाला एरिया अगर हम बात करेंगे तो वो है 7306 स्क्वायर किलोमीटर, 7306 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। इसमें इंक्लूडिंग रिकॉर्ड फॉरेस्ट एरिया को भी इसमें इंक्लूड कर लेंगे। ऐसा नहीं कि 7300 अलग है ये अलग है, उसमें थोड़ा सा और मतलब केवल हमने देखा कि एक हेक्टेयर पर अगर 10% पूरा अगर हमें पेड़ मिल रहा है उस एरिया में तो उसको क्या बोल देंगे कि भैया ये फॉरेस्ट कवर है, फॉरेस्ट कवर है, इसमें वनों का आवरण देखने को मिल रहा है। कुछ ट्री कवर भी है, मतलब एक हेक्टेयर में कुछ कुछ आपको ट्री देखने को मिलेगा। एक हेक्टेयर भूमि कहीं पर आप देख लो उसमें कुछ 10 15 20 25 ट्री हैं तो उसको बोलेंगे भाई ट्री कवर है। तो इन दोनों को मिला के जो पूरा आप आपको देखने को मिल रहा है वो आपको देखने को मिल रहा है सेवन पॉइंट, आप इस दोनों को जोड़ लीजिए, सॉरी 9.82, ठीक है। इन दोनों की बात करेंगे तो ये हो गया हमारा ट्री कवर और ये हो गया फॉरेस्ट कवर। तो पूछ देगा फॉरेस्ट कवर 7.76, पूछ देगा रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया 7.3, कौन क्या है आप समझ चुके होंगे। अब ये रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया ये सारे पता कैसे लगते हैं? ये पता लगते हैं India state of forest report, Bharat का वन स्थिति रिपोर्ट आता है, जो कि आपको पता होना चाहिए कि जिसका अगर हम बात करते हैं ministry of environment forest and climate, जो आपका पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है, उसके द्वारा इसके लॉन्च मतलब इसको पब्लिश किया जाता है। और फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया है वो पब्लिश करता है और ये इसके अंदर में आता है, ठीक है, इस डिपार्टमेंट के अंदर में आता है। Forest survey of India publish करता है। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया का जो मुख्यालय है वो कहाँ है आपका, 1981 में स्थापना और मुख्यालय कहाँ है, देहरादून। दो वार्षिक द्विवार्षिक इसका हमेशा पब्लिकेशन होता है।
और ये पिछला बार पब्लिकेशन दो सत्रह में हुआ, इस बार पब्लिकेशन 2019 में हुआ। स्टार्ट कब से हुआ भैया? उन्नीस सौ सतासी से। तो वन सर्वेक्षण विभाग जो है, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग जो है भारत का, उत्तराखंड के द्वारा ये पेश किया था। उसमें बताता है कि कौन से स्टेट में कितने वन रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया है, कितने वन फॉरेस्ट कवर है, क्या वहाँ पे ट्री कवर है। समझिए बात को, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए ये जो आप देख सकते हैं डाटा, डाटा कुछ खास नहीं है, ऐसा नहीं कि डाटा को रटना है। अब देखिए डाटा को देख लीजिए कि उत्तराखंड में अगर हम बात करें, उनके एरिया के अकॉर्डिंग बात करते हैं, उत्तराखंड का ज्योग्राफिकल एरिया आपको पता होना चाहिए कि उत्तराखंड का ज्योग्राफिकल एरिया तिरपन हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर है, जिसमें रिजर्व फॉरेस्ट कितने हैं छप्पन, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट कितने हैं इतने, अनक्लास इतने, मतलब पूरे पूरे टॉप वन पे कौन सा आ रहा है आपका, जो वो क्षेत्र कौन सा आ रहा है आपका, उत्तराखंड। किसमें? रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया के मामले में, कि जहां पे सरकार ने मान्यता दिया है कि यहाँ पे ये रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया है, उसमें सबसे ज्यादा पूरे उत्तराखंड के या सत्तर परसेंट भाग पे आपको वन देखने को मिलेंगे। ठीक है, हालांकि अगर हम वनों की बात करेंगे सबसे ज्यादा वन कहाँ पे है, तो वो अलग डाटा है, वो अलग डाटा, वो हम देखेंगे वो अलग डाटा। मध्य प्रदेश सबसे ज्यादा वन देखने को मिला, तो मध्य प्रदेश बड़ा भी है, ठीक है, लेकिन वहां पे पूरा फॉरेस्ट कवर की बात करें, क्या यहाँ किसकी बात कर रहा है, रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया, दर्ज वन क्षेत्र में टॉप स्टेट कौन है, Bihar है, सॉरी उत्तराखंड। ठीक है, अब सेकंड में कौन, इसके आप चर्चा नहीं करना, लेकिन आपको Bihar, अपना Bihar को देखिए, Bihar का क्षेत्रफल देख सकते हैं चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ किलोमीटर, उत्तराखंड से बड़ा है, लेकिन मात्र सात पॉइंट तीन परसेंट एरिया में यहाँ पे आपको वन देखने को मिलेगा, इसलिए इतना महत्वपूर्ण टॉपिक नहीं माना जाता है। हरियाणा में तो एकदम मात्र साढ़े तीन परसेंट सबसे कम वनों का आवरण देखिएगा तो वो हरियाणा में देखने को मिलेगा। समझ रहे बात को। वही तरह ऑल इंडिया का क्षेत्रफल आपको देख सकते हैं यह है, और ऑल इंडिया के पूरे जमीन पे, पूरे भूमि पे तेईस पॉइंट तीन परसेंट वन आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है और समझ पाए होंगे। महत्वपूर्ण है Bihar वाला याद रखिए, ठीक है, उत्तराखंड वाला याद मत रखिए, लेकिन Bihar वाला याद रखिए। रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया की मैं बात कर रहा हूँ, इस बात को समझिएगा, ठीक है, सब कुछ महत्वपूर्ण है। अब रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया को तीन भागों में बांटते हैं, reserve forest, protected forest and unclass forest. Reserve forest उनको बोलते हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा, रिजर्व फॉरेस्ट किनको बोलते हैं, आप चीजों को समझिएगा क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण है। रिकॉर्डेड किसको बोलेंगे, जो कि गवर्नमेंट के द्वारा जिसका रिकॉर्ड किया गया है कि नहीं ये वन है, इसको फॉरेस्ट का दर्जा मिल चुका है। अब उसको भी तीन भाग में हमने बांटा। पहला हमने बांटा रिजर्व, मतलब कि जिसको संरक्षित वन बोले, संरक्षित नाम आया मतलब सुरक्षा प्रदान इसको किया गया, इसको सरकार ने इसको संरक्षण में रखा है। अब उन तरह के, उन तरह के वनों को संरक्षण प्रदान किया गया है और समझिएगा बात को, उन वनों में सबसे जो खासियत है क्या है कि उन एरिया में आप शिकार नहीं कर सकते, हंटिंग, उन एरिया में अपने पशु को चरा नहीं सकते हैं, ग्रेजिंग, उन एरिया में आप सेटलमेंट नहीं कर सकते। ज़्यादा जो स्ट्रिक्ट है, ज़्यादा जहाँ पे आपको संरक्षण ज़्यादा प्रदान किया गया उसको बोल देंगे रिजर्व फॉरेस्ट है। कैसा भैया? रिजर्व फॉरेस्ट है। वहाँ पे आदमियों का आना जाना भी बंद रहेगा, ठीक है, विदाउट परमिशन तो आना जाना बंद ही रहेगा, ठीक है, परमिशन तो शायद ही मिले। अब वो सेकंड में आता है प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, मतलब है वो भी, वो भी संरक्षित है फॉरेस्ट, लेकिन थोड़ा कम है, वहाँ पे हंटिंग ग्रेजिंग कर सकते हैं, परमिशन मिल गया तो कोई बात नहीं, ठीक है। वहाँ पे अगर हम बात करें, देखिए अभी चीज़ों को समझिएगा, वन जो है रिजर्व फॉरेस्ट, इसका मतलब ये नहीं कि वहाँ पे केवल वन ही है, पेड़ ही है, वहाँ पे वाइल्ड लाइफ भी होंगे, वहाँ पे अंदर में लेक्स भी होंगे, मतलब सब कुछ हो सकता है। ऐसा नहीं कि केवल बस पेड़ है, वहाँ पे वाइल्ड लाइफ भी होगा ना, तो उनको संरक्षण प्रदान करने के लिए कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें कदम उठाई गई हैं, ठीक है। तो प्रोटेक्टेड एरिया में क्या कर सकते हैं भैया कि वहाँ पे हंटिंग, अगर हम बात करते हैं हंटिंग गैदरिंग, तो वहाँ पर भी कहीं ना कहीं बंद ही रहता है, लेकिन कभी-कभी अगर बात करते हैं तो वहाँ पे उन लोगों को अलाउ किया जाता है कि वहाँ पे लोग वहाँ से थोड़ा मतलब पेड़ वेड़ छोटे छोटे पेड़ को काटे वाटे, मतलब कहने का मतलब कुछ ऐसे एरिया में जो लोग रह रहे हैं प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के एरिया में, आसपास के एरिया में, तो वहाँ पर रहने की अनुमति मिलती है और वहाँ पे सरकार भी उन चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं, टिम्बर्स का इस्तेमाल करते हैं, वहाँ से प्रोडक्शन का भी काम करते हैं सरकार, ठीक है। प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट अनक्लास मतलब इन दोनों के अलावा जो ऐसे भी जो वन क्षेत्र जहाँ जिनको अभी तक कोई क्लास नहीं किया, मतलब अब वर्गीकृत किया गया, वो होंगे अनक्लास फॉरेस्ट। तो Bihar में मात्र एक स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है। बाकी आप देख सकते हैं ये डाटा आपके सामने। तो रिजर्व समझ गए ना, जहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा मतलब कहने का मतलब स्ट्रिक्ट है, जहाँ पे आपको हंटिंग ग्रेजिंग ये सारी चीज़ें बंद है। प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट आप समझ चुके होंगे कि जहाँ पे थोड़ा सा छूट मिलता है कहीं ना कहीं, वो हो गया आपका प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट एरिया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा, आप चीज़ों को कहीं ना कहीं समझ पाए होंगे, ठीक है। यहाँ पे लोग प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट में लोग भी रहेंगे, लेकिन रिजर्व में तो एकदम एकदम मना है। अब देखिए समझिएगा बातों को, ये देखिए तो Bihar में जो ये रिकॉर्डेड देख रहे हैं आठ सौ सतासी आठ सौ सत्तर किलोमीटर, आठ सौ सत्तर किलोमीटर जो स्क्वायर है, इसको तीन भाग में हमने बांटा, रिजर्व दस परसेंट रिजर्व है, नवासी परसेंट प्रोटेक्टेड है और अनक्लास जीरो पॉइंट वन परसेंट, ठीक है। ये इतना ध्यान रखिए, दस पॉइंट आठ ये हो गया, नवासी प्रोटेक्टेड हो गया और अनक्लास आपका zero point zero one percent हो गया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। फॉरेस्ट कवर की बात हम नहीं करेंगे, वो अलग चीज है। अब देखिए आगे चलेंगे, यहाँ तो समझ में आ गया होगा आपको। फॉरेस्ट का भी तो कुछ ना कुछ प्रकार होते हैं, कैसे, अकॉर्डिंग टू डेंसिटी, कितने पेड़ एक क्षेत्रफल में, एक हेक्टेयर में कितने ज्यादा पेड़ है, तो ज्यादा सघन वन, वेरी डेंस फॉरेस्ट इसको बोलते हैं, वो 332 स्क्वायर किलोमीटर 2017 में डाटा था Bihar का, 19 में थोड़ा सा बढ़ा है 333 किलोमीटर स्क्वायर। रटना नहीं है, कोई महत्वपूर्ण डाटा नहीं है, थोड़ा सा कम मध्यम आकार के सघन वन है, ठीक है, वो कितने हो गए भैया, बत्तीस सौ अस्सी स्क्वायर किलोमीटर। तो ज्यादातर सघन वन आपको देखने को मिलेगा पश्चिमी चंपारण में, जमुई में आपको देखने को मिलेगा सघन वन, जहां पे बहुत ज्यादा कैनोपी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। वही ओपन फॉरेस्ट की बात करेंगे तो ओपन फॉरेस्ट सबसे ज्यादा है, मतलब ऐसे वन जहाँ मतलब अब ओपन फॉरेस्ट मतलब ज्यादा घने वन नहीं होंगे, बहुत ही पेड़ बहुत ही आपको एक डिस्टेंस पे आपको देखने को मिलेगा, ज़्यादा डिस्टेंस नहीं, ऐसा नहीं कि एक पेड़ यहाँ मिला तो एक किलोमीटर, ऐसा नहीं, मतलब एक दो मीटर की दूरी पर, तीन मीटर की दूरी पर ऐसे ऐसे पेड़ मतलब, लेकिन जंगल ही होंगे, लेकिन कहने का मतलब ज़्यादा डेंस नहीं होंगे, ऐसा नहीं कि बहुत ही घना है। तो घना वाला आपको जमुई वाला में और पश्चिमी चंपारण वाला एरिया में आपको देखने को मिलेगा। मेरे बात को जैसे वेरी डेंस फॉरेस्ट के कैनोपी की बात करते हैं तो कम से कम सेवेंटी परसेंट, मतलब सेवेंटी परसेंट सघनता आपको देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा पेड़ देखने को। अगर सौ, सौ हेक्टेयर का है तो उसमें सत्तर परसेंट अगर हम बात करेंगे तो उसमें उस, उस एरिया में केवल पूरा पेड़ ही पेड़ है, पूरा भरा हुआ पेड़ एकदम, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कैनोपी की अगर बात करते हैं तो फोर्टी परसेंट सत्तर परसेंट होगा मॉडरेटरी में, ठीक। उसी तरह अगर बात ओपन फॉरेस्ट दस परसेंट से लेके अगर हम बात करें तो फोर्टी परसेंट तक, और इससे भी कुछ नीचे आ जाएंगे तो स्क्रब आएंगे, झाड़ी आ जाएंगे, कुछ नॉन फॉरेस्ट एरिया आएंगे जिसमें कुछ है ही नहीं, ठीक है, उसमें कोई पेड़ ही नहीं। कैनोपी समझ सकते हैं कि बहुत ज़्यादा घना वन, ठीक है, मॉडरेटली थोड़ा सा कम घना वन, ओपन मतलब यहाँ पेड़ मिल रहा है पचास पेड़ तो पचास पेड़ थोड़ा दूर पे मिल रहा है तो वो हो गया ओपन फॉरेस्ट। समझ समझ गए बात को। और स्क्रब तो झाड़ी वाड़ी हो गया वो, अब यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए ये सेम चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं कि जो सोर्स कहाँ से, department of environment forest and climate change government of, ये आप देख सकते हो उसी का रिपोर्ट है, ठीक है। अब देखिए समझिएगा बातों को, मैं क्या कर रहा हूं कि फॉरेस्ट कवर इंडिया में दो हज़ार सत्रह के में इतना था और उन्नीस में कितना हो गया इक्कीस पॉइंट सड़सठ, ये डाटा याद रखना। उसी तरह बात करेंगे तो Bihar में सात पॉइंट पचहत्तर था, मतलब zero point zero one percent बढ़ा उन्नीस की रिपोर्ट में seven point seven six percent जो Bihar में फॉरेस्ट कवर है वो फॉरेस्ट कवर मतलब उसमें आपका रिकॉर्डेड फॉरेस्ट भी आ जाएगा। समझ बात को, फॉरेस्ट कवर मतलब बस पेड़ आपको देखना है, वो फॉरेस्ट कवर हो गया, ठीक है। दस परसेंट एरिया में कम से कम आपका एक हेक्टेयर के दस परसेंट एरिया में आपको कहीं ना कहीं पेड़ दिखेगा तो फॉरेस्ट कवर हो गया, ठीक है। बस इतना ही समझना, ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं आना, ठीक है। ये देख सकते हैं एरिया तिहत्तर सौ छः किलोमीटर स्क्वायर Bihar का, बहत्तर सौ निन्यानवे किलोमीटर स्क्वायर पिछल का पुराना डाटा, ठीक है। ये ये इंडिया का डाटा नहीं, इस बात को ध्यान रखिए, ठीक है, Bihar का डाटा है। ये क्षेत्रफल ये परसेंट देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, समझ गए बात को, कोई कैसे कैसे फॉरेस्ट है तो आपको समझ में आ ही रहा होगा, ठीक है। अब देखिए पूरे इंडिया की बात करते हैं, सबसे ज्यादा वन क्षेत्र की अगर बात करते हैं फॉरेस्ट कवर, तो मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश बड़ा है और वहां सबसे ज्यादा वन क्षेत्र भी होगा भैया। सेकंड अरुणाचल प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा, छत्तीसगढ़ में अकॉर्डिंग टू एरिया कवर, और समझ रहे बात को, ज्यादा एरिया में है, ये समझिए, परसेंटेज में बात नहीं कर रहा हूँ, ज्यादा एरिया में सौ किलोमीटर स्क्वायर में यहाँ वन फैला है, यहाँ दो सौ किलोमीटर स्क्वायर, तो ये इसके अकॉर्डिंग। अगर परसेंटेज में बात करेंगे तो सबसे ज्यादा मिजोरम में है, मतलब कि मिजोरम छोटा है और वहां पे पचासी परसेंट एरिया में पूरा वन ही वन भरा हुआ है। हालांकि मध्य प्रदेश में वन ज्यादा है लेकिन ये बड़ा भी तो है ना। अरुणाचल प्रदेश सेकंड नंबर पे यहाँ पे भी आएगा, मेघालय, तो ये ध्यान रखिए। अगर बोलेगा सघनता में तो मिजोरम आ जाएगा, समझ रहे हो, सघनता में, क्योंकि देखिए सघनता मिजोरम है छोटा और यहाँ पचासी परसेंट एरिया पूरा वन है, यहाँ पे आपको देखना सर बात को ये पूछ देगा कि सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर बढ़ा कहाँ पे है पिछले साल के मुकाबले, पिछले रिपोर्ट के अनुसार कर्नाटक में ज्यादा बढ़ा, Andhra Pradesh, Kerala, south Indian state, समझ बात को, फिर जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, ये डाटा याद रखना। वही अगर रिकॉर्डेड फॉरेस्ट एरिया की बात करेगा जो दर्ज वन क्षेत्र में, तो टॉप पे कौन आया? उत्तराखंड, समझ बात, तो टॉप पे कौन आया? उत्तराखंड। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगा, समझ गए बात को, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए आगे चलते हैं। डिस्ट्रिक्ट वाइज फॉरेस्ट कवर की बात करेंगे Bihar में, तो सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर आपको कहां देखने को मिलेगा? कैमूर में। अकॉर्डिंग टू एरिया कैमूर में दस सौ छप्पन स्क्वायर किलोमीटर में जो आपको वन फैला है वो कहाँ है? कैमूर में फैला हुआ। भभुआ जो डिस्ट्रिक्ट आप भभुआ आप देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, ये मैप आप देखिए Bihar का, इक्कीस परसेंट से ज्यादा सघनता आपको देखने को मिलेगा। ये देख सकते हैं जो जितना ग्रीन है वहां पे उतने ही घने वन दिखेंगे। जमुई है, कैमूर है, वेस्ट चंपारण देखिए थोड़ा सा है, तो यहाँ पे भी घने वन देखने को आपको मिलते हैं। सेकंड नंबर पे आपको कौन आएगा भैया? वेस्ट चंपारण। और तीसरा नंबर पे कौन आएगा भैया? रोहतास। कोई दिक्कत नहीं होगा सर बात को। तो ये बहुत ही सिंपल डाटा है, थोड़ा सा समझिएगा सब कुछ याद हो जाएगा। वीडियो लंबा हो जाएगा, नो डाउट वीडियो लंबा हो जाएगा, लेकिन आपको परेशान नहीं होना। सबसे कम लोअर फॉरेस्ट, सबसे कम अगर बात करें जहां पे मतलब जीरो परसेंट जंगल है ही नहीं, वो जहानाबाद, ठीक है, जहां पे मतलब क्या हुआ कि जहां पे वन है ही नहीं वो हो गया जहानाबाद। मैंने आपको बताया था किस तरह से कौन से परमंडल में जहानाबाद आता, मगध परमंडल में। मेरे जहन में एक बात आई कि परवल लाना है, और मैं गया गया और वादा किया कि जब तक मैं परवल लेके नहीं लौटूंगा नहीं। ये अब मैंने सब ट्रिक बताया, याद हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे भूमि वन है ही नहीं कहाँ, वो जहानाबाद में है। देखिए मिनिमम मैं यहाँ पे, यहाँ पे लिख दिया, शेखपुरा फिर आएगा, फिर अरवल आएगा। चलिए जहानाबाद अरवल एक जगह पे, शेखपुरा आपको देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, सॉरी <clears throat> यहाँ पे आप देखिए चीजों को समझिएगा। तो अगर हम देखेंगे कि सबसे ज्यादा परसेंटेज के मामले, मतलब एरिया सौ किलोमीटर की बात करते हैं, सौ किलोमीटर में तीस परसेंट, इकतीस परसेंट वन है कैमूर में। मतलब मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, तो सबसे ज्यादा परसेंटेज के टर्म में बात करेंगे तो कैमूरे टॉप पे आएगा और एरिया के मामले में बात करें तो कैमूर टॉप पे है, ठीक है। लेकिन सेकंड नंबर पर कौन आएगा भैया? जमुई। देखते हैं परसेंटेज में है छोटा लेकिन यहाँ ज़्यादा वन है, है छोटा लेकिन ज़्यादा वन है। नवादा तीसरे नंबर, ठीक है। आफ्टर आप बात करेगा तो गया सारे एरिया आएंगे। तो ये आपका according to percentage, according to मैंने बता दिया, ये जो सवाल आता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ये वेस्ट चंपारण वाला एरिया है, ये कैमूर हो गया, जमुई हो गया, बीच में एकदम कोई वन, बहुत कम वन आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह से ऐसे ही याद हो जाएगा, कोई बात बड़ा चीज़ नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं, ये सेम चीज़ें मैंने ये डाटा डाला था। अब देखिए वेरी डेंस फॉरेस्ट करा कि सबसे ज़्यादा सघन वन जो पाए जाएंगे वो वेस्ट चंपारण में पाए जाएंगे, मुंगेर में पाए जाएंगे और जमुई में पाए जाएंगे। बहुत ज़्यादा घने वन जो पाए जाएंगे सबसे टॉप में आएंगे, सबसे ज़्यादा घना वन देखने को मिलेगा चंपारण, हिमालय वाला पार्ट, पार्ट, ठीक है, हिमालय वाला पार्ट है तो घने वन देखने को मिलेंगे। दूसरा नंबर पर मुंगेर में घने वन ज़्यादा देखने को मिलेंगे, बहुत ज़्यादा घने वन। जमुई फोर्थ पे लखीसराय। समझ रहे बात को, ये, ये, ये याद रखना। देख सकते हैं आप यहाँ पे वेरी डेंस फॉरेस्ट है, थोड़ा सा वेरी डेंस फॉरेस्ट यहाँ पे आपको देख रहे हैं। ये जो, जो पीला पीला है वो वहाँ पे ओपन फॉरेस्ट है, मैं मेरा कैमूर भभुआ क्षेत्र है वहाँ पे ओपन फॉरेस्ट है, पेड़ है बहुत ज़्यादा लेकिन ओपन है, उतना ज़्यादा घने नहीं है, ठीक है। अब देख सकते हैं कि मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट आपको थोड़ा थोड़ा देखने को मिलेगा कुछ कुछ एरिया में, वो ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं सबसे बेस्ट चीज़। ये तो आपको बस समझना है कहाँ कहाँ पे घना वन पूछेगा सबसे ज़्यादा कहाँ है तो चंपारण में, सबसे ज़्यादा वन कहाँ पे है तो कैमूर, क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग कौन है तो भैया कैमूर, ओके। समझ बात, वन कहाँ नहीं है तो जहानाबाद, अरवल, शेखपुरा, कोई दिक्कत नहीं, आगे चलते हैं। अब वनों को दो प्रकार में Bihar में बांटा गया, according to rainfall, according to their type. क्या है? मोस्ट डिसीडियस फॉरेस्ट, नर्म पर्णपाती वन, नम्र, ठीक है, नम पर्णपाती वन। अब देखिए नरम पर्णपात, सॉरी पर्णपाती वन की बात, जहां पे रेनफॉल 120 सेंटीमीटर से ज्यादा होगी वो कैसे होंगे, तो ज्यादा वर्षा कहाँ पे होगी, ऊपर वाला एरिया में, ये तराई वाला क्षेत्र में तो वर्षा होनी है, ठीक है। तो ज्यादा वर्षा होगी तो पश्चिमी चंपारण वाला एरिया में आपको देखने को मिलेगा, किशनगंज वाला आपको एरिया में देखने, किशनगंज में सबसे ज्यादा बरसात होती है, ऊपर तराई वाले क्षेत्र में। तो यहाँ पर जो भी वन मिलेंगे उन वनों में किस तरह को नम्र सॉरी नम पर्णपाती वन, मतलब उनमें कुछ ना कुछ आपको नमी देखने को मिलेगा उन वनों के, उन वनों के पेड़ों में। तो ये होंगे नर्म पर्णपाती वन, उसमें साल के पौधे मिलेंगे, शीशम के पौधे मिलेंगे, ये आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, ओके, ठीक है। यहाँ आर्द्र पर पर्णपाती बोलते हैं, ठीक है, आर्द्र पर्णपाती वन भी बोलते हैं, मॉइस्ट डिसाइडियस फॉरेस्ट भी बोलते हैं, इस बात को समझिएगा। तो सोमेश्वर और दून श्रेणी में देख लीजिए, तराई वाला क्षेत्र देख लीजिए, तो वहां पे आपको इन सारे वन देखने को मिलेंगे जहां पे ज्यादा बरसातें होंगी। ऊंचाई के कारण यहाँ पे कहीं ना कहीं सवाना प्रकार की वनस्पति भी पाई जाएगी इन वनों, ठीक है। इस बात को समझ, मेनली रूप से जो पाया जाएगा वो चंपारण में पाया जाएगा, वो पश्चिमी चंपारण में पाया जाएगा। यहाँ पे साल है, शीशम है, खैर है, ठीक है, सेमल है, ये सारे पेड़ आपको देखने को मिलेगा। तराई वाला बात करेंगे, तराई वाला क्षेत्र में चलेंगे तो वहाँ पे दलदली भूमि है, वहाँ पे भी ज़्यादा बारिश होती है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं सहरसा से पूर्णिया तक जो भी क्षेत्र है पूरा जो आप बात करेंगे तो उन क्षेत्रों में आपको देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं ये आपका मॉइस्ट डिसाइडियस फॉरेस्ट मिलेगा, आर्द्र पर्णपाती वन मिलेंगे, और वहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो साल पेड़ ज़्यादा देखने को मिलेंगे। शुष्क पर्णपाती वन की बात करेंगे, ड्राई डिसाइडियस फॉरेस्ट जहाँ पे पानी कम पड़ेगा, 120 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाला रहेगा, दक्षिणी Bihar में पाया जाएगा। फाउंड इन सदर्न डिस्ट्रिक्ट आपको देखने में समझ सकते हैं, जहाँ पे कम बरसात होगी, यहाँ पे ज़्यादा बड़े बड़े पेड़ आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। ओके, शीशम हो गया, खैर हो गया, आंवला हो गया, पलाश हो गया, देखते होंगे दक्षिणी जो Bihar है वहाँ पर के जंगलों में आप जाइए, ठीक है, तो वहाँ पे आप पेड़ देखिएगा तो खैर के पेड़ देखने को मिलेगा, ठीक है, वहाँ पे आपको पलाश हो गया, ये सब आंवला का पेड़ हो गया, शीशम का पेड़ हो गया, इन सारे पेड़ आपको देखने को कहीं ना कहीं मिलता है, समझ रहे हैं बातों को। तो ये दो तरह के आपके वन पाए जाते हैं, और कौन सा किन क्षेत्र में पाया जाता है, इसे सवाल आया एग्जाम में बहुत बार, ठीक है। आगे चलते हैं भाई, फॉरेस्ट क्यों कम है Bihar में? मैंने पहले बताया कि पूरा प्लेन एरिया है, लोग कृषि पर डिपेंडेंट है, और लोग कृषि पर डिपेंडेंट है तो कहीं ना कहीं पेड़ जंगलों को काट काट के क्षेत्र भूमि बनाएंगे। सबसे पहला बात, पेड़ों की कटाई धुआं धुन हो रही है, कहीं पे कोई रोक नहीं है भैया, पेड़ जबरदस्त रूप से काट रहे हैं, किसके लिए? ईंधन के लिए काट रहे हैं, तो ये प्रॉब्लम है। अब पेड़ काट रहे हैं तो कहीं ना कहीं ग्राउंड, सॉरी, कहीं ना कहीं साउथ Bihar में देखिए बारिश बहुत कम होती है, तो ग्राउंड वाटर में पानी नहीं है तो पेड़ भी बहुत कम होंगे। जहाँ भी भाई नमी चाहिए ना, पेड़ों को पानी चाहिए ना, और पानी नहीं मिलेगा तो कहीं ना कहीं सब पेड़ सूखेंगे, तो इसलिए वन आपको देखने को साउथ Bihar में कम देखने को मिलता है। हालांकि जमुई क्षेत्र में वन आपको देखने को मिलेगा, ओके। और बहुत सारे रोड बनाना है, ठीक है, रेलवे लाइन बिछाना है, तो इन सारे चीज़ों में कहीं ना कहीं वनों की हार्श होती जाती है। वन कहीं ना कहीं डिफोरेस्टेशन आपको कहीं ना कहीं आपको देखने, जितना भी इंडस्ट्री बढ़ेगा आपको वन कहीं ना कहीं वन खत्म होते जाएंगे, समझ रहे बात को। उसी तरह से कुछ ट्राइबल एक्टिविटीज हैं, कुछ ऐसे जनजाति हैं जो कि वनों में रहते हैं, तो वो कहीं ना कहीं कुछ खेती करते हैं, तो वनों को जला जला खेती करते हैं, ठीक है, वहाँ पर रहेंगे तो कहीं ना कहीं उनका इस्तेमाल भी करेंगे, उन लकड़ियों को काटेंगे, उनको जलावन के रूप में इस्तेमाल करेंगे, तो वनों को कहीं ना कहीं कम होने के कारण Bihar में ये स्थिति है, आपको देख सकते हैं, ठीक है। प्लेन आप देख सकते हैं, कृषि में लगे लोग हैं, तो ये हमारा रहा। अब हमारा आया क्या भैया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। देखिए वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो बोलते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य, वो बहुत ही कम रेस्ट्रिक्टेड है। क्या है? बहुत ही कम रेस्ट्रिक्टेड होते हैं। यहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटी होती है लेकिन एक लिमिट में होती है। यहाँ पे लोग घूमते हैं फिरते हैं कुछ भी करते हैं लेकिन एक लिमिट में, सरकार के चाहे तो रोक लगा देगी। उनको बोलते हैं वन्यजीव अभ्यारण्य। अब वन्यजीव अभ्यारण्य में जानवर हैं, बर्ड्स हैं, रेप्टाइल्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, ये सब मतलब जहाँ पे कुछ एक खास प्रकार के प्रजाति जानवर रह रहे हैं उनको बोले कि भैया वन्यजीव अभ्यारण्य है, यहाँ पे लोगों थोड़ा लिमिट में जाएंगे, लोग यहाँ पे कि उन पशु सुरक्षित रहें, पक्षी सुरक्षित रहें।
लेकिन नेशनल पार्क की बात करते हैं तो नेशनल पार्क में ये देखिए, नेशनल पार्क की बात करें Bihar में एक ही है, Valmiki national park. National park की बात करेंगे तो राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे तो यहाँ पे पेड़ भी रहेंगे, पेड़ पौधे रहेंगे, जानवर रहेंगे, कुछ लैंडस्केप है, कुछ वहाँ पे झील है, कुछ वहाँ पे हिस्टोरिकल ऐतिहासिक इमारतें हैं, पूरे सब पूरे एरिया को बोल देगा कि भैया ये क्या है, नेशनल पार्क। क्या है, नेशनल पार्क है। वो ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड होंगे, वहाँ पे लोग को घूमने ही नहीं दिया जाएगा, बहुत ही परमिशन लेके जाना दिया जाएगा, वहाँ पे कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी नहीं, वहाँ लोग ठहरेंगे नहीं, इस तरह से शिकार वगैरह सब कुछ भी नहीं होगा, वो नेशनल पार्क। एक होता है बायोस्फीयर, बायोस्फीयर रिजर्व बहुत बड़े एरिया में, उसके अंदर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आ जाएंगे, उसके अंदर नेशनल पार्क भी आ जाएंगे, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो बायोस्फीयर रिजर्व की अगर हम बात करें, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व देख सकते हैं, ठीक है। उसी तरह से अगर हम बात करते हैं तो बायोस्फीयर रिजर्व में कौन है, उसके अंदर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आ जाएंगे, नेशनल पार्क आ जाएंगे, झील वील सब कुछ आ जाएंगे, वो हो गए बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। वो हम लोग बाद में बात करेंगे जब ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो, ठीक है, इंडियन ज्योग्राफी। अब प्रोटेक्टेड एरिया Bihar आप देख सकते हैं, नेशनल पार्क एक है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपके तेरह देखने को मिलेंगे Bihar में। वेस्ट चंपारण की बात करते हैं तो दो हैं, वाल्मीकि है जो कि Bihar का मात्र एक राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क है, वाल्मीकि है जो कि वेस्ट वेस्ट चंपारण में है। और गंडक की अगर हम बात करते हैं तो गंडक जो रिवर वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। एक उदयपुर वेस्ट चंपारण में है, उदयपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। और Valmiki tiger reserve, Valmiki national park, Udaipur wild life sanctuary कहाँ पे है भैया? ये दोनों पश्चिमी चंपारण। समझ बात है, दोनों कहाँ पे है? पश्चिमी चंपारण में। देखिए वाल्मीकि टाइगर रिजर्व की अगर हम बात करते हैं तो ध्यान दीजिएगा, मैं आपको लिख दूं, इसका जो आपको एरिया देखने को मिला वाल्मीकि टाइगर रिजर्व का, तो वो आठ सौ तिरानवे स्क्वायर किलोमीटर। थोड़ा सा वीडियो लंबा है लेकिन आपको बहुत कुछ आपको सीखने को मिला है, ठीक है। आठ सौ तिरानवे स्क्वायर किलोमीटर। यहाँ पे आपको टाइगर देखने को मिलेगा, राइनोसर्स देखने को मिलेगा, ब्लैक डियर्स हैं, इंडियन स्लॉथ है, लीपर्ड्स हैं, आपको सांबर हैं, मतलब ये सारी चीज़ आपको देखने को मिलेगा। कहीं ना कहीं वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और कहीं ना कहीं वो नेशनल पार्क का दर्जा मिला Bihar में, स्पेशल ओनली वन, ठीक है। समझ रहे बात को। आगे चलेंगे तो देखेंगे हम लोग, देख सकते हैं कि आपको वैशाली जिला आपको देखने को मिल रहा है, वहाँ पे आपको बरेला विलेज पतेलपुर देख सकते हैं, सलीम अली बरेला झील या Salim Ali world world wild life sanctuary. Salim Ali आपको पता है कि एक ऑर्निथोलॉजिस्ट थे, ठीक है, कहीं ना कहीं पक्षी विज्ञान की ज्ञाता हैं। सलीम अली के नाम पर यहाँ पे जो सेंचुरी है, जो वन्य जीव अभ्यारण्य का नाम है क्या, बरेला झील। बरेला झील के पास है इसलिए बरेला झील अभ्यारण्य, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका वन्यजीव अभ्यारण्य। तो कहाँ पे है भैया? वैशाली में। नाम याद रखिएगा, ज़्यादा नहीं, बहुत छोटे एरिया में है। आगे बढ़ेंगे तो कुशेश्वर स्थान तो पता ही आपको है, दरभंगा में बहुत महत्वपूर्ण कुशेश्वर स्थान कहाँ पे है? दरभंगा में। तो पहले बताया कुशेश्वर झील भी है और कुशेश्वर स्थान वर्ल्ड सेंचुरी मतलब पक्षी अभ्यारण्य है। कौन से है भैया? पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पे है भैया? तो दरभंगा, ठीक है, ओके, दरभंगा में।
ओके, आगे चलते हैं। आगे जब हम आएंगे तो कांवर झील आपका बेगूसराय, कांवर झील बेगूसराय, कांवर झील नहीं, कांवर झील तो आपको है ही, और साथ साथ कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य, कांवर झील जहाँ पे बर्ड वेंडिंग स्टेशन है, कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य या कांवर झील की बात करें तो दोनों कहाँ है? बेगूसराय में है। बहुत महत्वपूर्ण, एशिया का सबसे बड़ा ऑक्सबाउ लेक, एशिया का सबसे बड़ा ऑक्सबाउ झील गोखुर झील है। क्यों गोखुर झील कैसे बनता मैंने बताया था, ठीक है। रामसर साइट मात्र Bihar में कौन है तो केवल कांवर झील, तो कांवर झील बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। कैमूर में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, सबसे ज्यादा एरिया यहाँ पे पता है, कैमूर में ज्यादा एरिया भी है। सबसे बड़ा सेंचुरी भी कौन है Bihar का, तो है वो कैमूर, क्षेत्रफल 1342 किलोमीटर। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य Bihar की सबसे बड़ी वन्यजीव अभ्यारण्य, क्षेत्रफल देख सकते हैं, ठीक है। क-, यहाँ पे काराकट वा-, वाटरफॉल है, मैंने बताया अनुपम झील आपको देखने को मिलेगा। सवाल अनुपम झील से एक बार आ चुका है, अनुपम झील काराकट वाटरफॉल आपको देखने को मिलेगा। आगे चलेंगे भैया तो गया में आपको गौतम बुद्धा, अ, वन्यजीव अभ्यारण्य देखने को मिलेगा, ठीक है। एक तरह का ये अगर हम बात करेंगे तो गया में है, और एक तरह का ये, अ, पक्षी अभ्यारण्य, ठीक है, पक्षी अभ्यारण्य, ठीक है। आगे चलते हैं, राजगीर में आपको पंत वन्य जीव अभ्यारण्य देखने को मिलेगा, रा-, नालंदा डिस्ट्रिक्ट के आसपास, सॉरी राजगीर का में देखने को मिलेगा, नालंदा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो ये, अ, ध्यान दीजिएगा कि आगे बढ़ेंगे तो ये कुछ ऐसे, अ, योजना है Bihar सरकार के जो कि कहीं ना कहीं वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए किया गया है। कृषि वानिकी है, कृषि वानिकी पॉपुलर योजना है, मुख्यमंत्री पौधशाला योजना है, हरा परिसर हरी योजना है, ठीक है। ये सब देख सकते हैं, कुछ ऐसे योजनाएं Bihar सरकार के द्वारा वनों को बढ़ाने के लिए है। जल जीवन हरियाली कैंपेन चल रहा है, 2019 में स्टार्ट हुआ था और ये बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है। बहुत ज़्यादा पेड़ों के 1.5 करोड़ के लगभग पेड़ लगाए गए हैं और भी पेड़ इसमें लगाए जा रहे हैं, इस टारगेट को पूरा किया जा रहा है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है Bihar सरकार के द्वारा, ये आपको एक बार देख लेना, ठीक है। बस नाम याद रखना है, कब कौन लॉन्च हुआ, इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। आगे चलते हैं, ठीक है। मुंगेर में देख सकते हैं भीम बांध, मुंगेर में भीम बांध है, बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहाँ भीम बांध में सीता कुंड और ऋषि कुंड मैंने बताया कि गर्म जल कुंड भी है। भीम बांध आपको देखने को मिला मुंगेर में। जमुई में नागिनकटी डैम आप बहुत महत्वपूर्ण है, नागिनकटी डैम पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पे है? नागिनकटी पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पे? जमुई में है, ठीक है। ओके, चलते हैं आगे। अगर बात करेंगे तो देखिए यह भागलपुर में विक्रमशिला है, डॉल्फिन, डॉल्फिन सेंचुरी कहाँ पे है? तो भागलपुर में, ठीक है। डॉल्फिन भागलपुर में, गंगा वहाँ पे गुजरेगी तो डॉ-, विक्रमशिला विश्वविद्यालय भी है भागलपुर में, तो ऐसे याद हो जाएगा, बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है, ठीक है। नवादा में रजौली आपको पड़ता है तो रजौली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ओके। तो कुछ कुछ ऐसे नाम है जो आपने नहीं सुना होगा, लेकिन फिर भी आप पटना में आपको पता है कि संजय गांधी जूलॉजिकल गार्डन आपको पता है बोटानिकल, ओके, या पटना जू के नाम से फेमस भी उसको आ-, होगा पता है आपको। तो आज का वीडियो यहाँ पे समाप्त करते हैं। आपको बहुत कुछ मैंने आपको सिखाया होगा आज के वीडियो में, ठीक है। मैंने चाहा कि बहुत कुछ कवर कर पाऊँ, लेकिन मैंने बहुत कुछ कवर किया भी है, मैंने कुछ ऐसा छोड़ा नहीं है। तो आपको बहुत कुछ जो भी आपके प्री के लिए मैंने तो बहुत सफिशिएंट बता दिया है। आप वीडियो को देखिए, कम से कम दो बार देखिए, अगर एक बार समझ में नहीं आता है तो, ठीक है। मिलेंगे कल के वीडियो में। सब आप लोग लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, जितना ज़्यादा लाइक हो सकता है लाइक दबाइए, ठीक है। मिलेंगे कल के वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।